Hi everyone, welcome back to code step by step. My name is Anil. Angular के इस पार्ट में हम लोग बात करने वाले हैं Dynamic Routing की। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा Dynamic Routing होती क्या है, स्टैटिक Routing Dynamic Routing में डिफरेंस क्या होता है, कहाँ इसका यूज होता है। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा Routing के अंदर कुछ इन्फॉर्मेशन या फिर डाटा किस तरीके से पास कर सकते हो और किसी और राउट पे जाने के बाद में किस तरीके से उसको गेट कर सकते हो। और लास्ट में कुछ Interview Question भी हम लोग डिस्कस करेंगे। सो, सबसे पहले अगर आपको ये ना पता हो कि स्टैटिक Routing क्या होती है, जो नॉर्मल Routing होती है ना उसको स्टैटिक Routing ही बोलते हैं, बेसिक Routing होती है। जैसे कि मैं होम पेज के ऊपर गया, अबाउट वाला पेज खोला, यूजर वाला पेज खोला, तो ये स्टैटिक Routing है। इसके अंदर बस एक पेज का पेज की आईडी जाती है और उसके बेस पे हम लोग इन्फॉर्मेशन ले आते हैं। Dynamic Routing का मतलब क्या होता है कि हम यहाँ पे यूजर के बाद में कुछ डायनेमिक नंबर पास करते हैं और डायनेमिक इन्फॉर्मेशन निकल के आती है, बट जो एक्चुअल हमारा यूआरएल होता है वो सेम ही रहता है। एग्जाम्पल के लिए मैंने यहाँ पे एक मेरा प्रोजेक्ट बनाया था मैंने यूजीएस के अंदर, वो ओपन करके रखा है ताकि आपको इजीली समझ में आ जाए। जब भी मैं अपडेट पे क्लिक करूंगा ना तो यहाँ पे देखो आ, ये वाला एक तो अपडेट वाले पेज के ऊपर तो जाएगा ही जाएगा, वहाँ पे एक डायनेमिक आईडी भी जाएगी। जैसे कि फर्स्ट वाले पे क्लिक करने के ऊपर वन जाएगा, सेकंड वाले पे टू, इस वाले पे फाइव और लास्ट वाले पे सेवन। उससे क्या होगा कि उस आईडी के बेस पे हम लोग डेटाबेस से इंफॉर्मेशन फेच करके लेके आते हैं और वहाँ पे डिस्प्ले कर देते हैं। जैसे कि मैं अब अपडेट पे क्लिक करता हूँ तो अपडेट तो मेरा मेन राउट हो गया, उसके बाद में ये होगी मेरी Dynamic Routing, because ये जो फाइव था ना ये डायनेमिक चला गया। जिस भी आईडी पे मैं क्लिक करता हूँ, मैं यहाँ पे क्लिक करा तो यहाँ पे सेवन चला गया, अब यहाँ पे क्लिक करा तो मैंने यहाँ पे वन चला गया। अब आप बोलोगे इसका कर क्या रहे हो इस आईडी का, इस आईडी के बेस पे मैं जो ये फॉर्म के अंदर इंफॉर्मेशन दिख रही है ना आपको, इसको प्रीफिल करवा रहा हूँ। दिखाता हूँ मैं आपको किस तरीके से। जब मैं सेवन पे क्लिक करूंगा तो ओम रेस्टोरेंट की इंफॉर्मेशन निकल के आ जाएगी, ये देखिए इस फॉर्म में आ गई। और जब मैं फर्स्ट वाले पे क्लिक करूंगा तो इस तरीके से हमारी आईडी वन की इंफॉर्मेशन होगी, बर्गर किंग की वो इंफॉर्मेशन निकल के आ गई। तो Dynamic Routing किस तरीके से काम आती है, जब हमें कोई लिस्ट की इंफॉर्मेशन डेटाबेस से निकालनी हो। अब डायनेमिक क्यों ही क्यों बनाना है, आप बोलोगे स्टैटिक बना लो। रीजन ये है, देखो अब मान लीजिए मैं होम पेज के ऊपर हूँ, मेरे पास यहाँ पे सौ रेस्टोरेंट है, सौ रेस्टोरेंट की मैंने यहाँ पे लिस्ट तो बना दी वन टू थ्री फोर करके, ठीक है। अब मैं जब यहाँ पे क्लिक करने जाऊंगा तो क्या मैं हर एक के लिए अलग से राउट डिफाइन करूंगा? चल ठीक है, मैंने सौ के लिए कर दिया, कल को वो रेस्टोरेंट बढ़ गए हमारे, दो सौ हो गए, तीन सौ हो गए, हर एक के लिए मैं स्टैटिक Routing नहीं डिफाइन कर सकता। उसके लिए मैं जस्ट यहाँ पे अपडेट लिखूंगा और उसके बाद में जो उसकी आईडी होगी वो पास कर दूंगा और यहाँ पे चली जाएगी। फिर बाद में सौ रेस्टोरेंट हो, डेढ़ सौ, जो भी उसकी आईडी होगी यहाँ पे जाएगी और उसकी इन्फॉर्मेशन हमारे हमें यहाँ पे फेच होके मिल जाएगी। सो ये कॉन्सेप्ट होता है Dynamic Routing के पीछे। ऑल राइट, सो हम इसको करते कैसे हैं, मैं यहाँ पे कुछ एग्जांपल लेके दिखाऊंगा। इतना तो मैं नहीं करूंगा इस वीडियो के अंदर कि मैं यहाँ पे फेच वगैरह इन्फॉर्मेशन करके दिखा दूं। इसके लिए जो हम हम एक मिनी प्रोजेक्ट बनाएंगे ना Angular का, उसमें करके दिखाऊंगा। और हो सकता है कि मैं सेम प्रोजेक्ट ही बनाऊँ, सो देखते हैं, वो उसके लिए भी मैंने प्लान करा नहीं है, बट जल्दी आएगा वो भी। सो अब बात करते हैं कि डाटा को पास किस तरीके से करते हैं। सबसे पहले मान लीजिए कि मेरे पास जैसे यहाँ पे यूज़र लिखा हुआ है, कुछ डायनेमिक यूज़र्स हैं। हम पहले प्रॉब्लम लेके आते हैं, उसके बाद में इसकी सोल्यूशन भी देखेंगे। सो, सबसे पहले मैं जाता हूँ अबाउट वाले पेज के ऊपर, तो सॉरी ऐप वाले पेज के ऊपर यहाँ पे तो देखिए यूज़र वाला पेज है हमारे पास। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, बी आर टैग लगाता हूँ दो, और यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन लगाता हूँ मैं, जैसे कि यूज़र हो गया वन, यूज़र टू, यूज़र थ्री, और मैं यहाँ पे लिख देता हूँ normally Anil, Sam and Bhaskar, ठीक है। सो, अब यहाँ पे देखो मुझे ऑब्वियसली कुछ डायनेमिक आईडी पास करनी पड़ेगी ताकि मैं इनको ओपन कर पाऊँ। अब ये यूज़र हैं सारे के सारे, तो यूज़र की आईडी जाएगी यहाँ पे, लेट से इसकी आईडी चली गई यूज़र, और इसकी आईडी है ट्वेंटी, ताकि मैं उस आईडी के बेस पे इंफॉर्मेशन गेट कर पाऊँ। हर एक यूज़र की आईडी तो होगी, इसकी थर्टी हो गई और इसकी हो गई यहाँ पे फोर्टी, ठीक है। अब हम यहाँ पे आते हैं तो अब देखिए यहाँ वाले तीनों राउट परफेक्टली काम कर रहे हैं, बट जैसे मैं यहाँ पे जाता हूँ, अब अनिल की इंफॉर्मेशन फैच करनी है। अगर मैं अनिल के यूजर वाले पेज पे ले जाऊंगा तो पता कैसे चलेगा कौन से यूजर की इंफॉर्मेशन फैच करनी है। बेसिकली हमें करना क्या पड़ेगा कि यहाँ पे यूजर के बाद में आईडी होगी वो पास करनी पड़ेगी, बट अभी के लिए डायरेक्टली ये नहीं चलेगा। जैसे मैं इस पर लिखता हूँ तो यहाँ पे एरर आ गई। आप बोलोगे कि एरर क्यों आ गई, ये कह रहा है कि यूआरएल मैच ही नहीं करता यूजर ट्वेंटी से यूजर थर्टी से, क्योंकि हमने अभी तक Dynamic Routing डिफाइन नहीं करी। राउट्स तो बना ली हमने, वो कहाँ करनी पड़ेगी, जो लास्ट वाली वीडियो में हमने routing करी थी ना, वहीं करनी पड़ेगी। आ, सबसे मैं इनको पहले इनको कोलैप्स करता हूँ और इसके अंदर जाते हैं। इसके अंदर हमने एक यूजर की वाला पेज रखा था यहाँ पे, ठीक है। सो इसी तरीके से मैं अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे स्लैश कॉलन आईडी, अगर यहाँ पे आईडी की जगह पे आप लोग नंबर कर दोगे तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, बट आपको जब गेट करना होगा ना तो इसको ध्यान रखना पड़ेगा कि आपने क्या नाम दिया था इसको, इस पैरामीटर को, और वही पैरामीटर के हिसाब से आपकी आईडी आपको मिलेगी। अभी के लिए मैं यहाँ पे रख देता हूँ आईडी, ठीक है। और अब देखते हैं कुछ हमें मिलता है क्या। इसको मैं यहाँ से हटाता हूँ, होम पे जाता हूँ, होम पे जा रहा है, इस पे जा रहा है, अब इस पे नहीं चलेगा बट इनके ऊपर चलेगा, बिकॉज हमने राउट चेंज कर दिया ना। देखो यहाँ पे भी चला गया, फोर्टी पे भी चला गया, थर्टी पे, यहाँ पे देखो राउट भी चेंज हो रहे हैं। तो अब इसके बेस से हम यहाँ पे इंफॉर्मेशन गेट कर सकते हैं, ठीक है। Routing चली तो गई, फर्स्ट स्टेप मैंने आपको बता दिया, सेकंड भी आपको बता दिया कि पास किस तरीके से करना है। अब जब मुझे इस यूजर की वैल्यू को गेट करना होगा, जैसे कि मैं यहाँ पे आ रहा हूँ, इस पर क्लिक कर रहा हूँ किसी रेस्टोरेंट पे, तो ये आईडी मैं यहाँ पे कहीं ना कहीं पेज पे लेके आऊँगा कोड के अंदर, ताकि उसके बेस पे इसकी इन्फॉर्मेशन उठा पाऊंगा, राइट। सो इस तरीके से मैं इस इन्फॉर्मेशन को उठा कैसे सकता हूँ, गेट कैसे कर सकता हूँ, ठीक है। सो उसके लिए आपको फिर से उसी पेज में आना पड़ेगा जिस पेज आप इसकी इन्फॉर्मेशन गेट करना चाहते हो। सो मैं आता हूँ फिर से, यूजर वाला पेज है हमारा, सो यूजर की टीएस वाली फाइल में आता हूँ, ठीक है।
अच्छा ये तो ऐप वाली हो गई, सॉरी यूज़र वाली टी एस फाइल मिलेगी मुझे यहाँ पे। और सबसे पहले मैं यहाँ पे कंस्ट्रक्टर के अंदर एक प्राइवेट राउट राउट पास करूँगा, एक इसका इंस्टेंस बनाएंगे, इसका नाम मैं रख सकता हूँ यहाँ पे राउट या फिर जो भी आपको ठीक लगे। और यहाँ आपको लिखना है एक्टिव राउट, ये आ गया, ठीक है, एक्टिवेटेड राउट। और ये अपने आप जैसे हम क्लिक करते हैं अपने आप इंपोर्ट होगा। अगर ये इंपोर्ट नहीं होता तो इस राउट से आप इसको इंपोर्ट कर लेना, ठीक है। इसके बाद में क्या करेंगे, इसको हम यहाँ पे प्रिंट भी करवा के देखते हैं। मैं लिखता हूँ यहाँ पे कंसोल वोन लिखता हूँ, कंसोल डॉट लॉग भी लगा लो, वोन भी लगा लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। यूजर आईडी इज, और यहाँ पे लिखता हूँ this dot route dot snapshot dot param map dot get, और गेट के बाद में आईडी। अब ये मुझे कैसे पता चला आईडी पास करनी है, बिकॉज जब मैंने routing डिफाइन करी थी तो मैंने यहाँ पे आईडी लिखा था। अगर मैंने यहाँ पे नंबर लिखा होता तो मैं यहाँ पे भी नंबर ही लिखता इस तरीके से। ऑलराइट, अब वापस आते हैं यहाँ पे, अब देखते हैं हमें कुछ मिलता है कि नहीं मिलता है। देखो आईडी आ गई ट्वेंटी। अब मैं वापस होम वगैरह पे किसी पेज पे जाता हूँ, अब लेट्स मैं भास्कर पे क्लिक करता हूँ तो देखो आईडी आ गई फोर्टी। अब मान लो घूम फिर के मैं किसी और पेज के ऊपर चला गया और फिर सैम पे आता हूँ तो आईडी मुझे मिल गई थर्टी। तो इस तरीके से आपको आईडी यहाँ पे मिलती रहेगी। ऑल राइट, अच्छा अब आपको अगर ये आईडी दिखानी भी है तो, तो और भी कुछ मुश्किल काम नहीं है, जस्ट यहाँ पे एक प्रॉपर्टी डिफाइन कर दो। यहाँ पे सिंपली लिख सकते हो आईडी, और इस तरीके से इनफ रहेगी आई थिंक। चाहो तो इसे कुछ वैल्यू भी डिफाइन कर लो। यहाँ पे लिख देता हूँ यूज़र आईडी लिख देता हूँ इस तरीके से, और लेट्स से कि ये है स्ट्रिंग टाइप की, स्ट्रिंग टाइप की आती है आई थिंक, ठीक है। और उसके बाद में आप चाहो तो इसको कुछ डिफ़ॉल्ट वैल्यू डिफाइन करनी है तो वो कर देना, उससे कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा। और यहाँ पे आप ले लो this dot user ID, और उसके अंदर आप इस वैल्यू को असाइन कर सकते हो डायरेक्टली उठा के ऐसे, ठीक है। और अगर आप इसको प्रिंट भी करना चाहते हो तो ये क्या बोल रहा है, is is not assignable to, ठीक है। तो इसको हम लोग स्ट्रिंग और नल भी कर देते हैं, या फिर आप इसको पीछा छोड़ो अभी के लिए, डायरेक्टली नहीं कर दो, आप टेंशन ही मत लो, ठीक है। अगर आपको प्रॉपर डिफाइन करनी है तो यहाँ पे स्ट्रिंग एंड नल भी कर सकते हो। ये थोड़ा सा टाइप स्क्रिप्ट का कॉन्सेप्ट है, इसलिए मैं इस पर ज़्यादा फोकस कर नहीं रहा था, ठीक है। इस तरीके से कर दो, या फिर अगर आप बिल्कुल भी आप सेटिस्फाइड नहीं हो तो कोई कहीं भी प्रॉब्लम आए तो एनी डिफाइन कर दो, that's good for everything, right. और इवन आपको अब यहाँ पे ऐसा भी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब इसको प्रिंट कैसे करना है, तो यहाँ पे आओ और सिंपली लिखो यहाँ पे एच वन टैग में यूज़र आईडी इज, और यहाँ पे डबल करली ब्रेसेस के अंदर लिख दो यूज़र आईडी, और अब देखते हैं हमें क्या मिलता है यहाँ पे। तो यूज़र आईडी थर्टी आ गई, मैं होम पे गया, अब होम पे कुछ है नहीं, अब लेट से मैं भास्कर पे गया, फोर्टी आ गई, फिर घूम के मैं अबाउट पे गया और फिर अनिल, अनिल पे आया, तो देखो परफेक्टली आईडी काम कर रही है। सो ये कॉन्सेप्ट होता है एक Dynamic Routing का। आने वाली वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि एक फोर ओ फोर पेज कैसे बना सकते हैं। अब मान लो आपकी Routing मैच नहीं कर रही, जैसे कि अभी यूजर वाला पेज है, इसकी हमने Routing हटा दी तो ये फट गया, ये फटना नहीं चाहिए, ठीक है। अब मैंने यहाँ पे Routing की जगह लिख दिया हेलो, तो अब ये हेलो वाला पेज भी नहीं है इसके ऊपर, यहाँ भी फट गया। तो एक बाय डिफॉल्ट Routing कैसे दिखा सकते हैं जिसके ऊपर हम इसको यूजर को ये बता पाएं कि भाई आप गल-, गलत राउट पे हो, सही राउट पे जाओ, ठीक है। Thank you so much for watching this video. Channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना।